नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 28 जून शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। सवाई माधोपुर के बौली उपखंड क्षेत्र के मित्रपुरा तहसील क्षेत्र में एसीबी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए पटवारी को छह हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया है। एएसपी झाबरमल यादव ने बताया कि मित्रपुरा तहसील के गोठड़ा हल्का पटवारी आशीष मीणा बपुई का रहने वाला है, जिसने परिवादी से नामांतरण खुलवाने की एवज में दस हजार रुपये की रिश्वत मांगी थी। दोनों के बीच छह हजार रुपये में समझौता हुआ। शिकायत के सत्यापन के बाद एसीबी टीम मित्रपुरा पहुंची, जहां परिवादी ने पटवारी को रिश्वत की राशि देने के लिए चौराहे पर बुलवाया। इस दौरान छह हजार की राशि देते ही एसीबी ने आरोपी पटवारी आशीष मीणा को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। राजस्थान पुलिस अकादमी में फर्जी सब इंस्पेक्टर बनकर ट्रेनिंग करने वाली मोना के घर पर शास्त्री नगर थाना पुलिस ने सर्च किया। कोर्ट से मिले सर्च वारंट पर फेक एसआई मोना के किराए के कमरे पर सर्वे में सात लाख रुपए और पुलिस वर्दी सहित डॉक्यूमेंट्स मिले हैं। डीसीपी नॉर्थ राशि डूडी डोगरा ने बताया कि फर्जी एसआई बनकर आरपीए में ट्रेनिंग करने वाली मोली उर्फ मोना बुगलिया को पकड़ा गया था। कोर्ट की ओर से देर शाम उसके शास्त्री नगर के मेजर शैतान सिंह कॉलोनी स्थित किराए के कमरे पर सर्च का वारंट मिला। शास्त्री नगर पुलिस की ओर से सर्च वारंट पर रात को कमरे पर सर्च किया। तलाशी में किराए के कमरे से सात लाख रुपए और पुलिस की वर्दी के साथ कई तरह के डॉक्यूमेंट मिले। पुलिस टीम ने सर्च में मिली सभी चीजों को जब्त कर लिया है। उनतीस सितंबर 2023 को आरपीए के आरआई रमेश चंद ने मोना के खिलाफ शास्त्री नगर थाने में मुकदमा दर्ज करवाया था। तब से मोना फरार चल रही थी। कोटा जिले के सांगोद कस्बे में डबल मर्डर के मामले में पुलिस ने तीन और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। तीनों आरोपी आपस में रिश्तेदार हैं। जमीनी विवाद को लेकर आरोपियों ने अशोक कुमावत व उसके भतीजे अर्जुन कुमावत को मौत के घाट उतारा था। हत्या को हादसे का रूप देने के लिए मृतकों की बाइक भी तोड़फोड़ कर कोटा रोड पर लाकर पटक दिया। एसएचओ हीरालाल ने बताया कि हत्या के आरोप में छत्तीस वर्षीय जसवंत निवासी रैतीपाड़ा सांगोद व उसके चचेरे भाई चौबीस वर्षीय भूपेंद्र व बीस वर्षीय मुकेश निवासी गुजराती मोहल्ला को गिरफ्तार किया है। मामले में इकसठ वर्षीय प्रेमचंद, उसके भाई चौपन वर्षीय नरोत्तम, पैंतालीस वर्षीय ग्यारसी लाल व अड़तीस वर्षीय प्रेमचंद के बेटे महेंद्र को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। आरोपी चाचा भतीजा को जमीन के विवाद में राजीनामे करने के लिए बुलाकर ले गए थे और दोनों की हत्या कर दी थी। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने पूरक परीक्षा 2024, मुख्य परीक्षा 2025 और इन परीक्षाओं के लिए किए जाने वाले आवेदन की तारीखें घोषित कर दी हैं। बोर्ड की सप्लीमेंट्री परीक्षा के प्रैक्टिकल 25 जुलाई से होंगे। पूरक परीक्षा आवेदन करने की अंतिम तिथि ऑनलाइन पूरक परीक्षा शुल्क के लिए सामान्य परीक्षा शुल्क एक से 10 जुलाई तक एवं अतिरिक्त परीक्षा शुल्क सहित 11 से 18 जुलाई तक होगी। वहीं सैद्धांतिक परीक्षा 1 अगस्त से शुरू होगी। इसी तरह बोर्ड मुख्य परीक्षा 2025 के तहत सीनियर सेकेंडरी की परीक्षा 20 फरवरी से होगी। सेकेंडरी परीक्षा 27 फरवरी से होगी।
बोर्ड सचिव कैलाश चंद्र शर्मा ने बताया, प्रशासक महेश चंद्र शर्मा के निर्देशानुसार परीक्षा डेट निर्धारित की गई है। मुख्य परीक्षा 2025 में आवेदन करने की अंतिम तिथि नियमित परीक्षार्थियों, स्वयं पाठी परीक्षार्थियों के लिए सामान्य परीक्षा शुल्क से 22 जुलाई से 21 अगस्त तक एक अतिरिक्त परीक्षा शुल्क सहित 22 अगस्त से 2 सितंबर तक रहेगी। डूंगरपुर जिले में विदेश में नौकरी देने के नाम पर एक युवक से इकतीस लाख बहत्तर हजार की ठगी हुई है। दोवड़ा थाने में बनकौड़ा निवासी दीपक उपाध्याय ने दी रिपोर्ट में बताया कि ब्राइट वे इमिग्रेशन के नाम पर कंपनी बनाकर ठगी की जा रही है। ठगों ने सोशल मीडिया पर विदेशों में नौकरी देने का प्रचार किया, जिस पर सुभाष नगर जयपुर निवासी राहुल और अजय से संपर्क हुआ। कंपनी के माध्यम से विदेश में नौकरी और वीजा दिलाने का विश्वास दिलाया। दीपक ने जयपुर स्थित कार्यालय में जाकर मुलाकात की। इसके बाद दीपक को चंडीगढ़ में अभिलक्ष शर्मा और सुभाष नगर जयपुर निवासी रोहित नायर से फोन पर बात करवाई। दीपक ने चार लोगों सहित अभिलक्ष की पत्नी आकांक्षा शर्मा की जांच पड़ताल की। पता सही मिलने पर विश्वास कर इन्हें दो बारी में इकतीस लाख बहत्तर हजार रुपये दे दिए। बाद में सभी आरोपियों ने फोन बंद कर लिए। पुलिस मामले की जांच कर रही है। अजमेर में बीड़ी कंपनी की एजेंसी के नाम पर धोखाधड़ी कर सैंतालीस लाख रुपए हड़पने का मामला सामने आया। कृष्णगंज थाने में पंचशील ए ब्लॉक निवासी अमित कुमार गुप्ता ने बताया कि शिव शक्ति नगर, निर्माण नगर, जयपुर निवासी अंकित खंडेलवाल और अंकित राजेंद्र खंडेलवाल की ओर से बीड़ी की एजेंसी के नाम पर फर्जी कागजात बनाकर एजेंसी लेने के नाम पर पैंतीस लाख पिचासी हजार का इन्वेस्ट कराया। इसमें से तैंतीस लाख रुपए बैंक अकाउंट के जरिए भेजे। एग्रीमेंट के नाम पर भी रुपए लिए। इस दौरान बताया कि अभी बीड़ी की एजेंसी धनलक्ष्मी एंटरप्राइजेस के नाम है। मार्च के बाद में जब फाइनेंशियल ईयर खत्म होगा तो साझेदारी फर्म बनाकर नई फर्म में बीड़ी का काम ट्रांसफर कर देंगे। बाद में पता चला कि इसके द्वारा दोनों के नाम से नई फर्म बनाई नहीं गई है, बस यूं ही गुमराह किया जा रहा है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच एएसआई किशन सिंह को सौंपी है। राजसमंद के कुंवारिया कस्बे में दिन दिहाड़े लोडिंग टेम्पो से रुपयों से भरा बैग चोरी हो गया। बैग में एक लाख सत्तर हजार रुपये थे। चोर का कोई सुराग नहीं लगा है। घटना सीसीटीवी कैमरे में भी कैद हुई है, जिसमें एक युवक काला शर्ट पहना, गले में सफेद गमछा डाला हुआ, जो दो मिनट टेम्पो के पास खड़ा रहा और बैग चुराकर भाग गया। हालांकि अभी व्यापारी की ओर से कुंवारिया पुलिस थाने में कोई रिपोर्ट नहीं दी गई है। भीलवाड़ा पटेल नगर के दो व्यापारी दीपेश कुमार बचानी व दीपक कुमार दोनों टेम्पो में कुरकुरे, गोली, बिस्किट का माल लेकर कुंवारिया पहुंचे थे। इस दौरान विजय ट्रेडर्स पर व्यापारी से बातचीत करके उन्हें माल दिया। इस दौरान उनका रुपयों से भरा बैग टेम्पो में ही रखा था। बात करते हुए व्यापारी वापस टेम्पो की तरफ आया तो बैग टेम्पो से गायब मिला। सूचना पर मौके पर पुलिस मौके पर पहुंची और मुआयना किया।
अजमेर जिले में युवती को फ्लैट पर रुकने के बहाने गैंगरेप करने के चारों आरोपियों 25 वर्षीय सुनील पूनिया उर्फ राहुल चौधरी, 24 वर्षीय गिरधारी चौधरी निवासी डीडवाना कुचामन, 23 वर्षीय संदीप राज पुरोहित उर्फ राजवीर निवासी रूपनगढ़ अजमेर और 24 वर्षीय हिमांशु मेहरा उर्फ हेमू निवासी बड़ी नागफणी अजमेर को गिरफ्तार किया है। 22 साल की बीए में पढ़ने वाली युवती ने जैसे तैसे उनके चंगुल से बचकर कृष्णगंज थाने पुलिस को सूचना दी। पीड़िता ने बताया कि वह बीए द्वितीय वर्ष की छात्रा है और उसकी मां का पूर्व में देहांत हो चुका है। जॉब की तलाश में जनवरी 2024 में अजमेर आई, जहां फॉय सागर रोड पर होटल में उसकी जॉब लगी। वहां का माहौल ठीक नहीं होने के कारण जॉब छोड़ दी। बाद में उसे गांव के पास का ही रहने वाला युवक मिला था। युवक ने जॉब मिलने तक उसे अपने घर पर रुकवाने का झांसा दिया और अपने साथ अपने फ्लैट पर ले गया, जहां युवक ने उसे तीन दोस्तों से मिलवाया। बाद में सभी आरोपियों ने उसके साथ रेप किया, उसे रूम से बाहर नहीं जाने दिया। डूंगरपुर के धम्बोला थाना क्षेत्र के पीठ गांव में चोरों ने सोने मकान को निशाना बनाकर 20 लाख के सोने चांदी के जेवरात चुरा लिए। पीड़ित परिवार दो दिन से उदयपुर गया हुआ था। धम्बोला पुलिस के अनुसार पीठ निवासी जयप्रकाश पंड्या अपने परिवार के साथ दो दिन पहले किसी काम से उदयपुर गए थे। इसी बीच पीछे से चोरों ने उनके सूने मकान को निशाना बनाकर घर के ताले तोड़कर घर का सामान बिखेर दिया और घर में रखे करीब 20 लाख रुपए के सोने चांदी के आभूषण चुरा लिए। पीड़ित की सूचना पर धम्बोला थाना पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जानकारी ली। वहीं पीड़ित की रिपोर्ट पर मामला दर्ज कर चोरों की तलाश शुरू कर दी है। भरतपुर में ऑनलाइन साइबर ठगों के खिलाफ डीग जिले की पुलिस ने मेवात में बड़ा एक्शन लिया। गांव लेवड़ा में वन विभाग की भूमि पर साइबर ठगी की रकम से बनाए तीन मकानों को बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया। यह कार्रवाई चार जेसीबी व अस्सी पुलिसकर्मियों की मौजूदगी में हुई। कार्रवाई करीब तीन घंटे चली। कार्रवाई की सूचना पर गांव में सभी पुरुष भूमिगत हो गए। कार्रवाई होने तक गांव में सिर्फ महिलाएं ही मिली। लेवड़ा के ऑनलाइन साइबर ठग भोपा मोहम्मद, बब्बर मेव व वाजिब मेव के तीन मकानों पर चार जेसीबी की मदद से मकानों को ध्वस्त करते हुए वन विभाग की करीब 700 वर्ग गज भूमि को खाली करवाया गया। तीनों साइबर ठगों की पुलिस तलाश करी है। तीनों साइबर ठग काफी समय से फरार चल रहे हैं। कार्रवाई में एक एएसपी, दो सीओ, एक एसडीएम, एक तहसीलदार, तीन थाना प्रभारी, वन विभाग की टीम, क्यूआरटी, डीएसटी टीम मौजूद रही।